तो वेलकम है गाइस, नमस्कार है दोस्तों आप सभी का। चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं indian history culture और diversity का semester 4 में पेपर होता है सेक, ठीक है, उसी पेपर sec paper 2 को indian history culture and diversity sec paper 2, और इसमें आपका जो है सब्जेक्टिव पूछा जाएगा। अब से 2022 में एग्ज़ाम हुआ है, देख लीजिए अभी जितने भी एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी में बाकी हैं सब में, अ, हेल्प होगा आपका। तो देखते हैं, इस पेपर में बोला गया है कि किन्हीं 5 प्रश्नों के आंसर करने हैं। अगर आपको सिलेबस नहीं पता है तो हमने सिलेबस ऑलरेडी दे रखा है। आप यूट्यूब में अगर सर्च मारिएगा indian history cultural diversity syllabus GYAN SAGAR, इतना लिख देना है, आ जाएगा, ठीक है। और प्ले लिस्ट में भी मैं दे दूंगा लिंक, तो यहाँ से देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे है कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, तो एक उपनिषद है जिसका नाम है मुंडक, ठीक है, यानी कि मुंडक उपनिषद से सत्यमेव जयते को लिया गया है। और यह सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ में भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, अ, एक रुपए के सिक्के में। आगे देखते हैं तो बी नंबर में पूछा गया है कि इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे, who was the founder of Islam region, sorry religion. तो दोस्तों इस्लाम धर्म के संस्थापक थे हजरत मोहम्मद पैगंबर, जो भी नाम था, पैगंबर मोहम्मद हजरत साहब नाम था, ठीक है। तो ऑप्शन 1 इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी नंबर है, इसमें पूछा गया है कि राष्ट्रगान को प्रथम बार कब गाया गया। हमारा जो राष्ट्रगान है जनगण मन, ठीक है, यह 52 सेकंड में गाया जाता है। 1911 में पहली बार गाया गया था। कांग्रेस का एक बैठक था उसी में गाया गया था और इसको लिखा था रविन्द्रनाथ टैगोर ने, लेकिन इसको गाए थे रविन्द्रनाथ की भांजी, क्या नाम था भांजी का मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है, उनकी भांजी ने गाया था, संतना ने या कुछ इसी टाइप का नाम था, आ, सरला नाम था, सरला, सरला ने गाया था, ठीक है। <laughs> डी नंबर है पंजाब का लोक नृत्य कौन सा है, तो देखिए फोक डांस ऑफ पंजाब, तो हम लोग भांगड़ा, अगर भांगड़ा की जगह पे गिद्धा भी आ जाए तो भी गिद्धा को भी मार सकते हैं, भांगड़ा गिद्धा, ठीक है। और गरबा डांडिया ये तो है आपके गुजरात के, और कथक है उत्तर प्रदेश का, ठीक है। आगे देखते हैं तो बी नंबर में पूछा गया है कि निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। 2 अंकों वाले दो छोटे-छोटे प्रश्न बनाने हैं। यहाँ पे आपको 50 शब्द लिखने हैं दोनों पे। पहला है गौतम बुद्ध के बारे में बता दीजिए कि जन्म कहाँ पे हुआ था, इनकी पत्नी का नाम था क्या, इनके पिता का नाम क्या था, ठीक है, और इन्हें क्यों जाना जाता है। दूसरा है ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की, कब की, ठीक है, और इन सब चीज़ों के बारे में बताना है, इसका उद्देश्य क्या था। अब आते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, और 8 अंकों वाले आपको 4 प्रश्नों के आंसर करने होते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी के निवासियों के धार्मिक विश्वासों की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करें। इंग्लिश में है कि discuss the main features of the religious belief of the Indus valley people, ठीक है। देखिए मैं सड़क के किनारे अभी मॉर्निंग वॉक पे आया हूँ और मुझे मॉर्निंग वॉक पे ही अच्छा लगता है वीडियो वगैरह शूट करने का, ठीक है। तो मैं यहीं पे बैठ लिया हूँ साइड में और वीडियो वगैरह बना रहा हूँ, तो थोड़ा सा शोरगुल होगा, <laughs> ठीक है ना दोस्त, आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा।
कौवा भी गा रहा है अपने तन में। तीन नंबर है कि महावीर के उपदेशों की विवेचना करें, discuss the teaching of Mahavir, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें पूछा गया है कि शैव संप्रदाय पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, write a short note on Shaivism. आगे देखते हैं तो हमारा है पांचवा नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है कि भारत के भक्ति आंदोलन के कारण और स्वरूप पर प्रकाश डालें, discuss the cause and nature of Bhakti movement in India, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें पूछा गया है कि स्वामी विवेकानंद के कार्यों तथा उपदेशों का विवरण दीजिए, give an accountant of the work and teaching of Swami Vivekananda. तो स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? नरेंद्र दत्त, ठीक है। और इनको तब से प्रसिद्धि मिली जब इन्होंने अमेरिका के शिकागो जो है विश्व धर्म सम्मेलन में भाषण दिया था, उन्हीं के बाद ये फेमस हुए थे। तो इन सब चीज़ों के बारे में बताना है। फिर खेतड़ी का वह अगर आपको मोमेंट याद हो जब राजा के सामने मतलब फ़ोटो को थूक दिया गया था, फिर वहाँ पे जो लेक्चर दिए थे वो भी डेंजर था। फिर एक जो वैश्या थी उनके बारे में भी आप बता सकते हैं, अगर आपने पढ़ा है तब ना, नहीं पढ़ा है तो कहाँ से बताइएगा, पढ़ लीजिएगा, नहीं पढ़े हैं तो मैंने याद कराने के लिए आपको थोड़ा थोड़ा हिंट दिया है। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों की समीक्षा करें, review the cause of the revolt of 1857, ठीक है। आगे देखते हैं तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा अपना, बहुत लोग बोल रहे हैं कि आप चेहरा छिपाते का है भैया, नहीं छिपाते हैं यार, लो आ गए सामने, ठीक है। क्या कीजिएगा चेहरा देख के <laughs> देख लीजिए। देखिए खेत उत में बैठे हैं आराम से, उधर सूर्य उगा हुआ है, सनलाइट आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है ना, हाँ। देखिए कलम का डाली है यहाँ पे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है एट नंबर में पूछा गया है कि टाना आंदोलन का वर्णन करें, ठीक है। टाना आंदोलन, describe the Tana Bhagat movement. तो टाना भगत को आप लोग जानते ही होंगे, टाना भगत, बुद्धू भगत, जतरा उरांव, ठीक है, इन सब रिलेटेड हैं। और अगर आप क्वेश्चन नंबर नाइन को बनाते हैं तो यहाँ पे आपको चार अंकों वाले दो प्रश्नों के आंसर करने होंगे। पहला होगा मतलब कि इसका आंसर आप लोग लगभग डेढ़ सौ शब्दों में कर दीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में, ठीक है। दो सौ बहुत ज़्यादा हो गया, आठ अंकों वालों का दो सौ अढ़ाई सौ करना है। अगर आपकी स्पीड ज़्यादा है तो देख लीजिए भाई, नहीं तो एक सौ से पच्चीस शब्द, डेढ़ सौ शब्द काफ़ी है। पहला है कि एलोरा केव्स, एलोरा की गुफाओं के बारे में लिखना है कि महाराष्ट्र में स्थित है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में, ठीक है। कितने गुफाएं हिंदू धर्म से रिलेटेड हैं, कितने बौद्ध धर्म से, कितने जैन धर्म से। बी नंबर देखिए तो कथकली के बारे में, कथकली जो कि केरल का सबसे प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है केरल में दो मुख्य रूप से हैं, कथकली और मोहिनीअट्टम, जिसमें से कथकली जो है सबसे फेमस है, सबसे फेमस केरल का, ठीक है। और सी नंबर देखते हैं तो तानसेन के बारे में पूछा गया है। तानसेन जो कि अकबर के दरबारी संगीतज्ञ थे, ठीक है। एंड डी नंबर है आपका सुभाष चंद्र बोस, कौन नहीं जानता बोस जी को, ये नेताजी के नाम से जाने जाते थे और सिविल सर्वेंट भी बने थे एक बार और फिर छोड़ दिए नौकरी। तो इन सब चीज़ों को बताना है। Thank you, all the best, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।